पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। आज जिस तरह से देश और दुनिया की निगाहें टिकी हुई हैं कि आखिर कनाडा और भारत के बीच क्या चल रहा है, ऐसा क्या है कि इस तरह से संबंध उलझ गए हैं, लगातार स्थितियाँ खराब होती जा रही हैं, एक देश राजनयिक निकाल रहा है, दूसरा देश राजनयिक निकाल रहा है और इसके अलावा सीधे सीधे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर भारत के ऊपर निशाना साधा जा रहा है। यह ऐसा सुलगता हुआ सवाल है जिससे ये दो देश, इन दो देशों की अर्थव्यवस्था, इन दो देशों की राजनीति और साथ ही साथ कनाडा में बसने वाले लाखों भारतीयों का भी भविष्य जुटा हुआ है। इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आपका स्वागत है। किसने सोचा था कि इस तरह से चीजें फिर पलट जाएँगी और भारत और कनाडा के बीच इतनी ज्यादा नाराजगी, गुस्सा, ये आखिर अचानक फिर दोबारा से क्यों सामने आया?
अचानक दोबारा ऐसे न कहे, ये बहुत दिन से क्या करें जमा हुआ चीज़ें है जो कहीं कभी ना कभी इसका विस्फोट होना था, क्योंकि सुलहने सुलह करने की कोई इस पर दिशा नहीं थी। इनका कहना है, अब कनाडा का कहना है कि ये nijjhar का जो मर्डर हुआ था कनाडा में, वहाँ पर एक गुरुद्वारे के वहाँ उन्होंने उनको मारा गया था, तो वो जो है हिंदुस्तानी हाथ, भारतवर्ष की एजेंसीज की हाथ उसमें है। क्रिमिनल्स भले ही किया हो, हायर्ड गन्स कहीं से आपने जुगाड़ किया है, पर इसके पीछे हमारा होम मिनिस्ट्री का है, फॉरेन अफेयर्स मिनिस्ट्री का है, इनका हाथ है, एजेंसीज का है, उनका हाथ है, ये उनका कहना था। और अमेरिका में कानून अब जो जानते ही है, उनके ऊपर भी धमकियां दी गई थी और वहाँ पर इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है उन्होंने कानून को कहा था आप भी इसके शिकार बन सकते हैं, तो इसीलिए आपको स, उनको सतर्क किया था। और दोनों जगहों पे उनका कहना था कि इंडियन एजेंसीज की हाथ है और वहाँ के हो सकता है क्रिमिनल तत्वों को साथ लेके ये साजिश रचा जा रहा है। जो मर्डर अटेम्प्ट हो या मर्डर हो, वो किया है ज़रूर प्रोफेशनल हायर्ड गन जिसे कह सकते हैं, तो उनसे हुआ है, पर इसके पीछे भारतवर्ष की राजनीति और ख़ास तौर से सरकारी हाथ है। ये दोनों को कहना है, अमेरिका का भी कहना है और अमेरिका ने कनाडा को इसमें समर्थन किया है ये कहते हुए कि भारतवर्ष इस पे साफ तरीके से जवाब नहीं दिया है जो कनाडा ने रेस किया, इसीलिए वो सवाल अभी भी बरकरार है।
जी। और वहां भारत का कहना है कि हमें कोई ऐसे सबूत नहीं दिए गए हैं, हमसे जो जांच हो रही है वह शेयर नहीं की गई है।
और एक चीज साफ दिखाई दे रही है कि जो वेस्ट का ये ब्लॉक है जिसमें अमेरिका और कनाडा खास तौर से साथ में है, इनके पास इनका कहना है कि भारत हमारी ज़मीन को अपने वैमनस्य के लिए या भारत का जो विरोध लोग करते हैं, डिसेंट उन्होंने शब्द भी इस्तेमाल किया प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कनाडा के जो प्रधानमंत्री हैं Justin Trudeau ने, और बड़े सख्त अल्फाज, बड़े सख्त शब्दों में उन्होंने कहा कि कोई भी देश दुनिया का अपनी जमीन को अपने नागरिकों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देगा।
उनका तो साफ ये है कि हमारे सिटीजन है तो उसको अगर हमारे ही ज़मीन में मारते हैं और इसमें अगर आपका हाथ है तो ये चीज़ हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। कोई भी देश यही कहेगा, राजनीतिक रूप से तो और कुछ कह नहीं सकता। सवाल ये नहीं है, सवाल है कि इसको इस स्तर तक ले जाना जहाँ पर आप अपने राजदूतों को ये तो निष्कासित कर रहे हैं, कोई निष्कासित कर रहा है या कोई वापस बुला रहा, बात तो बराबर ही है।
जी। हम्म।
तो आपके संपर्क, राजनीतिक संपर्क, कूटनीतिक संपर्क उस स्तर पे पहुंच जाए कि दोनों देशों के बीच में इस वक्त दोनों एम्बेसीज, हाई कमीशन जो भी कहिए, वो बंद हो गया करीब करीब, तो वीज़ा नहीं मिलेगा।
जी।
लाखों हमारे वहाँ पर लोग हैं जिनको वीज़ा चाहिए, पर छात्र पढ़ने जाते, पढ़ रहे हैं, तो उनको, उनका क्या होगा, वो क्या आप वापस कैसे आएंगे, घर आ, कैसे आएंगे, आएंगे तो जा नहीं सकते।
छात्र पढ़ने जाते हैं। जी।
तो ये सब सवाल है। और अब जानते हैं वहाँ पर काफ़ी, ख़ास तौर से ब्रिटिश कोलंबिया जहाँ पर ये हत्या हुई थी nijjhar की, तो वहाँ पर वो जो एक ऐसी जगह है जहाँ पर करीब 10% लोग इंडियन ओरिजिन के हैं, हमारे भारतीय ओरिजिन्स के हैं, और उसमें से बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो पंजाब से गया हुआ है।
जी।
सिख बिरादरी का एक बहुत बड़ा वहाँ पर लोग हैं। तो ये देखते हुए आपका सवाल वाजिब है कि पहुँचने कैसे दिया। सवाल दोनों तरफ जो बातचीत चलती है उसको देख के ये वो कहते हैं कि कनाडा ये कह रहा है कि इंडियन एजेंसीज की हाथ है और ये हाथ खुलासा हो जाता है क्योंकि हमने जो इंडियन एम्बेसी की कम्युनिकेशंस टैप की है, साफ है उन्होंने टैप की है, ये भी साफ है अमेरिका ने उनको मदद किया है।
जी।
अब जानते हैं फाइव आइज के सारा मामला है कि एक दूसरे को मदद करते हैं।
फाइव आईज का सारा मामला सामने आ रहा है,
तो
ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड भी सामने आ गए।
हाँ, पर वो तो खैर इस मामले पे नहीं है, पर इन्होंने अमेरिका के सहारे फाइव आइज की जो नेटवर्क है, कनाडा उसका पूरा हिस्सा है, उसके ज़रिए हमारा कम्युनिकेशन टैप किया था। जो कानूनन इंटरनेशनल कानून के मुताबिक उनको नहीं करना चाहिए। पर अगर किया है तो उनके पास ये खबर है कि इंडियन एम्बेसी इसमें, इंडियन हाई कमीशन इसमें इन्वॉल्व था और ये रिपोर्ट जो है ये यहाँ तक पहुँच रही थी कि वहाँ क्या होने जा रहा है, क्या करना चाहते हैं, ये सब बातें उन्होंने, उनके मुताबिक उन्होंने टैप करके देखा है और उनके मुताबिक यहाँ के सीनियर लेवल्स जो होम मिनिस्ट्री और नेशनल नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सीनियर लेवल पे ये चीज़ें जानकारी थी और उसके सहमति से ही ये हुआ है।
जी। सिक्योरिटी काउंसिल जो है।
दूसरी बात जिसके वजह से एक कहेंगे कि एक लेजिटिमेसी उनको मिलती है कि हमारे यहाँ से ऐसे बयान दी गई है कि इंडिया के जो दुश्मन है कहीं नहीं बचेंगे। तो ये पुष्टि करता है।
हम्म। हमारे हाथ बहुत लंबे हैं।
हाँ ये पुष्टि करता है उनकी ये नैरेटिव को।
जी।
तो सही है, गलत है, वो तो हम और आप बैठ के बात नहीं कर पाएँगे, पर ये बात है कि ऐसे बातें करने से उसकी क्या कहेंगे, पब्लिक इम्पैक्ट पब्लिक इम्पैक्ट उल्टा पड़ता है।
उसको एक वैधिकता, हाँ।
यहाँ पर अच्छा हो सकता है, पर दूसरे जगहों पर उसका उल्टा पड़ता है और इसीलिए कोई भी देश कहे ये तो उसके, उसको भुगतना पड़ेगा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, अगर राजनीतिक रूप से उस पर कोई टकराव हो। सवाल है कि हम तो हमारा फॉरेन मिनिस्टर है, वो तो कहते हैं हम मल्टी अलाइनमेंट करके चलते हैं।
जी।
तो ये मल्टी अलाइनमेंट का यही फेलियर है कि आपका स्वार्थ सिर्फ़ आप देखेंगे तो वो भी अपना स्वार्थ देखते हैं और इस वक्त कनाडा का अंदरूनी स्वार्थ उनका इलेक्शन लेके है।
जी, क्योंकि एक भारत का ये कहना है कि ये सब कुछ कनाडा इसलिए कर रहा है क्योंकि Justin Trudeau की स्थिति खराब है और वह चाहते हैं कि इस मुद्दे पर ध्रुवीकरण करें और जो सिखों की एक बड़ी आबादी है वहाँ पर उसे अपने पक्ष में मोड़ ले लें। और अमेरिका में भी चुनाव है, पाँच नवंबर को वहाँ मतदान होना है। तो ये क्या अंदरूनी अंदरूनी जो मामला है, डोमेस्टिक अफेयर जो है, वो international relations को इतना ज्यादा प्रभावित कर सकता है? क्या कोई कंट्रोल नहीं किया जा सकता था इसको? भारत की तरफ से कोई पहल हो सकती थी क्या?
देखिए, अब हम बैठ के एडवाइजर ना बने दोनों मिनिस्ट्रीज को, <laughs> ठीक है ना, कनाडा हो चाहे इंडिया हो, तो उनका तो अपनी कूटनीति राजनीति उनको करना है अपने हिसाब से। सवाल ये है, हम इतना बात कर सकते हैं कि कनाडा में राजनीति में एक सिख समुदाय जो है उनका इस तरह के इम्पैक्ट कैसे पड़ता है। इसीलिए है कि जब स्विंग स्टेट्स होते हैं, एक तरफ़ से दूसरे तरफ़ जाते हैं, तो काफ़ी एमपीज उनको साथ चले जाते हैं। तो स्विंग स्टेट्स में ब्रिटिश कोलंबिया बड़ा स्टेट है और इसमें 10 परसेंट वोट अगर भारतीयों की है, जिसमें एक सिख समुदाय बहुत बड़ा हिस्सा है, तो वो ब्रिटिश कोलंबिया की अगर वोट्स ट्रूडो के खिलाफ जाता है तो ट्रूडो की हार करीब करीब निश्चित है।
हालाँकि अभी जो स्थिति है ट्रूडो की, उनकी हार वैसे भी शायद निश्चित है, पर इस पर कोई दो राय नहीं कि ब्रिटिश कोलंबिया अगर इधर से उधर होता है तो बड़े पैमाने पे उसका असर पड़ेगा पार्लियामेंट के इलेक्शंस पे। और हमारे यहाँ भी हमने देखा है, एक दो स्टेट अगर स्विंग करता है तो उसका काफ़ी परिणाम में काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। तो इसीलिए ब्रिटिश कोलंबिया के इस स्थिति को देखते हुए जितने पार्टियाँ हैं कनाडा में, वो चाहते इस वोट 10 प्रतिशत ब्रिटिश कोलंबिया का वोट भी हमारे साथ आए, तो एक कॉम्पिटिटिव politics यहाँ होता है। पर सवाल इसकी नहीं है, कॉम्पिटिटिव politics का हमेशा रहा है। सवाल है कि हम जिस तरह से राजनीति करना चाहते हैं कि मल्टीपल अलाइनमेंट्स करके हम सबके साथ है, हम वेस्ट के भी साथ है, हम रूस के भी साथ है, चीन के हम साथ नहीं है।
मतलब गुट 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 निरपेक्ष के अलग, जो गुट निरपेक्ष एक भारत की पहचान रही नॉन अलाइनमेंट, उसके उलट जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन है या रिश्ते हैं।
हाँ। देखिए, नॉन अलाइनमेंट कभी भी नैतिकता का बाहर नहीं था। नॉन अलाइनमेंट ऐसा नहीं था हम किसी के साथ नहीं है, हम अपना स्वार्थ देखेंगे। नॉन अलाइनमेंट पे एक बहुत बड़ा नींव कहेंगे फाउंडेशन था, वो यह था कि हम कॉलोनियलिज्म के खिलाफ है, हम साम्राज्यवाद का खिलाफ के खिलाफ है, हम साउथ अफ्रीका हो, वियतनाम हो, कोरिया हो, हर जगह पे, फिलिस्तीन देखिए, तो हर जगह पे हमने साथ दिया था।
फिलिस्तीन,
जो इंपीरियलिज्म कॉलोनियलिज्म के खिलाफ जिन्होंने आवाज उठाया था उसकी लड़ाई का हमने समर्थन किया था। यहाँ पर जो मल्टीपल अलाइनमेंट्स की बात करते हैं, हम इसराइल के साथ है, पैलेस्टाइन के साथ है, वो चलता नहीं है, वो आप सामने देख ही रहे हैं।
जी,
अमेरिका के साथ है, कनाडा के साथ है, चीन के खिलाफ है, रूस के साथ है। तो ये जो है बहुत शैलो राजनीति है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो क्या कहते स्रोत है उसको अगर नहीं समझेंगे तो आप राजनीति से सिर्फ कूटनीति करके राजनीति अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कर नहीं सकते। कूटनीति का लिमिटेशन है। राजनीति होता जो आधार को समझता है, और दुनिया की राजनीतिक आधार इस वक्त साफ है कि जो चंद देश, जिसको मैं कहूँगा कॉलोनियल सेटलर कॉलोनियल स्टेट, जिसमें अमेरिका कनाडा सब शामिल है, उनके साथ भी आप जाएंगे, उसके खिलाफ भी जाएंगे, वो चलेगा नहीं। तो एक ना घर का ना घाट का स्थिति आपकी हो जाएगी। मेरे ख्याल से ये शैलो राजनीति है, बड़ी शैलो राजनीति ये है कि हम कनाडा में, अमेरिका में जो हमारे खिलाफ है उनको हम ठीक कर सकते हैं, हम धमकी दे सकते हैं, और इस इसी का परिणाम ये है कि जब कनाडा से आपके संबंध बिगड़ती है तो उसमें कनाडा को कोई लगता है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम भारतवर्ष खिलाफ करेगा तो क्या होगा हमारा। तो ये जो चीज़ें हैं, ये साफ़ दिख रहा है कि एक छोटा सा मुल्क देखने में बड़ा है, पर है तो छोटा मुल्क, पॉपुलेशन देख लीजिए, हमारा किसी भी बड़े प्रदेश के पॉपुलेशन से कम है, वो आके इस तरह धमकी दे रहा है आपके साथ।
हम्म। हम्म।
ये
अमेरिका तक नहीं खड़ा है, जहाँ पे आप जाते हैं और आपके ajit doval भी नहीं जाते हैं और उसको लेकर भी काफी कयास चलता है।
सवाल है कि क्यों नहीं गए।
क्यों नहीं गए?
पहली बार एक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का चीफ जो है प्रधानमंत्री के साथ नहीं गए अमेरिका।
जी।
पर ये सवाल जो है मैं समझ समझता हूँ कि इसको भी दर्शाता है कि हमारी जो कूटनीति है वो बहुत शैलो है,
बहुत उथली है और उसमें बहुत परिपक्वता नहीं दिखाई देती।
परिपक्वता नहीं है। और वो 2000 साल पहले की कौटिल्य के नाम लेके आप आज के तारीख पे कूटनीति नहीं कर सकते। कौटिल्य भी अगर होता आज तो आपको यही कहता।
हम्म, तो इसका मतलब है कि ये आने वाले दिनों में अभी तुरंत इसका कोई हल होता दिखाई नहीं दे रहा और शायद दोनों ही देश या तीनों ही देश अभी तुरंत हल निकालने की दिशा में बढ़ते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं।
अमेरिका के साथ संबंध बिगड़ेगा नहीं, क्योंकि वहाँ पर हमने कुछ कदम उठाए हैं जो कहा जाता है, हाँ हमारी टीम गई है जांच के लिए, किसी को हमने कहा है कि उसको हमने बर्खास्त कर दिया, तो कुछ चीज़ें वहाँ पर उसकी तो हमने थोड़ी बहुत सुनवाई की।
हमारी टीम गई है जांच के लिए।
पर कनाडा पे पानी काफ़ी आगे निकल चुका है, तो इसीलिए कनाडा के पास भी ख़ास रास्ता नहीं है, क्योंकि वहाँ पर उनकी इन्वेस्टिगेशंस की जो रपट उनके पास है वो कुछ नहीं करेंगे तो भी नहीं चलेगा। कनाडा का रोल अच्छा नहीं रहा। आपको याद होगा पहले हमारा जब कनिष्का विमान गिराई गई थी जिसमें बहुत सारे लोग मरे थे, तब कनाडा का जिसके बाद उनकी इन्वेस्टिगेशंस बहुत ही कमज़ोर रहा, कुछ निकला नहीं, केस चला, केस वो विफल रहे, तो उसकी इतिहास भी अच्छी नहीं है।
जी। जी।
तो इसीलिए मैं दोनों पक्ष को इसमें किसी के साथ देने की बात नहीं है, एक गलत है एक सही है, ऐसा नहीं है। पर सवाल है कूटनीति के हिसाब से, राजनीति के हिसाब से, डिप्लोमेसी के हिसाब से भारतवर्ष का नुकसान ज़्यादा है, इसीलिए कि कनाडा छोटा मुल्क है, बड़े मुल्क है, हमारे साथ ऐसे हो रहा है जहाँ पर हमारा वहाँ पर भारतवर्ष के कहेंगे गए हुए गए हुए गए हुए एक बहुत बड़ा समुदाय वहाँ पर है, उनके साथ जो परेशानी होगी वो हमें भी झेलनी पड़ेगी।
बड़ा दा, बड़ा दांव भी लगा हुआ है। हम्म।
इसीलिए मैं समझता हूँ हमारा स्टेक इसमें ज़्यादा था और उनका स्टेक इसीलिए कम है। तो ये हल कर लेना हमारे लिए बेहतर होता।
जी।
इस रास्ते पे यहाँ तक आना मेरे ख्याल से कूटनीति का बहुत बड़ा फेलियर है।
जी, और निश्चित तौर पे मुझे लगता है कि जिस तरह से भारत लगातार दावा कर रहा था और दावा बना हुआ है कि हम विश्व गुरु हैं और सब चीज़ें मैनेज कर ले पाएँगे, भारत और कनाडा के संदर्भ में अभी मैनेज होता तो नहीं दिखाई दे रहा। और हमारी आपकी चिंता निश्चित तौर पर यह है कि जो भारतीय वहाँ बसे हैं, जो छात्र वहाँ बसे हैं, और जिस तरह का एक जो टकराव है ये आगे बढ़ेगा तो दोनों तरफ जो मामला फंसेगा तो नागरिकों पर ही सबसे ज़्यादा उसका असर पड़ता है, इसलिए हम इस पे निगाह बनाए रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर।